Hey guys, very good evening, स्वागत है आप सभी का गेम चेंजर्स में एक बार फिर से। एंड I hope enjoy किया होगा आज का दिन आपने। बेहतरीन दिन था, ज़बरदस्त शानदार जिसको कहना चाहिए, बेहतरीन हिट्स लगाए आज हमने। क्विकली लेके चलूंगा आप लोगों को अपने चैनल की तरफ। लेकिन हाँ, कल की वीडियो की बात करें तो मोस्ट ऑफ द ट्रेड हमारी नॉन एग्जीक्यूटेड रही। टाटा मोटर्स पर हम सेल साइड थे, टाटा मोटर्स दो सौ पचहत्तर के आसपास ओपन हुआ। हालांकि पूरी तरह से बहुत नीचे जैसा एक्सपेक्ट किया था डाउन ट्रेंड उसमें आया, लेकिन एग्जीक्यूशन लेवल से थोड़ा सा दूर था। जील हमारा नॉन एग्जीक्यूटेड रहा, हम बाय साइड प्रेडिक्शन करके चल रहे थे जील में। आईटीसी हमारा नॉन एग्जीक्यूटेड रहा, छोटे से पॉइंट से नॉन एग्जीक्यूशन लिस्ट में आ गया। आईसीआईसीआई बैंक हमारा अंडर परफॉर्म कर पाया, नहीं एग्जीक्यूट हो पाया। लेकिन इसके अलावा भाई दिन तो बनाना था प्रॉफिटेबल, तो हमने बना दिया। तो चलिए चैनल की तरफ ले चलता हूँ आपको, सो that जैसा सोचा था कि अच्छा दिन बनाएंगे, बनाया। डीएलएफ फुल टारगेट दिया, 259 लो बनाया, मैंने शेयर किया था आप लोगों के साथ में। एंड चौदह हज़ार पचास पी मैंने पहले लिख दिया था, बिग ऑप्शन रहेगा आज का, और 55 से 140 तक के हाई बनाया, लेकिन हमारा मैक्सिमम टारगेट 80 था। इजीली हमने एंजॉय किया उस टारगेट को। स्टॉप लॉस की तरफ तो उसने जाके आ, कुछ सोचा भी नहीं। और एक बेहतरीन वीडियो मैंने शेयर की थी आप लोगों के साथ लास्ट वीक की, Nifty ready to cash, ready to crash, और मेरे लेवल से Nifty 600 पॉइंट्स नीचे आ चुका है और Banknifty ऑलमोस्ट 2000 पॉइंट्स नीचे आ चुका है। लेवल्स मैंने दिए हुए हैं वीडियो में, आप देख लीजिएगा किस लेवल के पास से मैंने क्या टारगेट्स दिए हैं। ऑलमोस्ट Banknifty हमारे टारगेट्स अचीव कर चुका है। और ये थोड़ी सी गेम चेंजर्स प्रीमियम की आ, सफर आज के दिन की तरफ नजर डाली जाए तो मतलब बहुत सारी चीजें, पैट्रोनेट चौदह हज़ार पचास PE, IndusInd IndusInd Indus tower, GBP INR, जबरदस्त हिट लगाई हमने और बेहतरीन दिन मनाया हमारा। एज यूजुअल हम डेली बनाते हैं। और अगर आप चाहते हैं गेम चेंजर्स प्रीमियम के मेंबर बनना तो आ, बहुत आसान है, फ्री है। आप स्टॉक्स के साथ में free trading account open करा के आप बन सकते हैं। गेम चेंजर्स प्रीमियम के एक रेप्यूटेड मेंबर 30 दिन तक फ्री ट्रेडिंग ब्रोकरेज रहित आपको प्रोवाइड करा रहा है, अनलिमिटेड ब्रोकरेज प्रोवाइड करा रहा है आपको Upstox. And equity delivery free है, डिजिटल गोल्ड में आप invest कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं और बहुत सारी फैसिलिटीज। एंड इसके अलावा गेम चेंजर्स प्रीमियम तो है ही आपका। बिना देर के चलते हैं ट्रेड्स की तरफ। चार बेहतरीन गेम चेंजर स्टॉक मैं शेयर करूंगा आप लोगों के साथ में। अगर एग्जीक्यूशन देंगे डेफिनेटली प्रॉफिटेबल रहेंगे, अपनी वॉच लिस्ट में डाल के रखिएगा। And Nifty and Banknifty की तरफ थोड़ी सी नज़र डालेंगे। एंड इन बिटवीन आप मेरे साथ मेरे टेलीग्राम चैनल पे कनेक्ट रह सकते हैं, गेम चेंजर्स टी टाइप करके। वीडियो आपको पसंद आती है लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब सब कुछ कर डालिए। मैं बना रहूंगा आप लोगों के साथ कंटिन्यूसली अपने टेलीग्राम चैनल पे। Nifty क्लोजिंग दिया है तेरह हज़ार नौ सौ सड़सठ पॉइंट फाइव जीरो। कंटिन्यूएशन अब बेरिश सिग्नल देखने के लिए मिला, जैसा एक्सपेक्ट किया था मैंने शेयर किया था आप लोगों के साथ में। ट्रेंड लाइन वैसी की वैसी मैंने ड्रॉ करके रखी हुई है, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। Banknifty क्लोजिंग बत्तीस हज़ार तीस हज़ार दो सौ चौरासी जैसा एक्सपेक्ट किया था, और और गिरावट की संभावना उनतीस हज़ार आठ सौ तक के नॉमिनल टारगेट्स देखने के लिए मिल सकते हैं। कल एक्सपायरी है तो मंथली भी है, तो हाई मूवमेंट्स भी एक्सपेक्टेड हैं, लेकिन ऑलरेडी मोमेंटम आपके तीन चार दिन में आ चुके हैं, तो मतलब ज्यादा कुछ एक्सपेक्ट कल के मार्केट से किया नहीं जा सकता। लेकिन कोई भी बड़ा मूवमेंट हाथ लगा मैं शेयर करूंगा आप लोगों के साथ टेलीग्राम चैनल पे, तो कनेक्ट रहिएगा मेरे साथ में। वन डे के फ्रेम में जैसा मैंने ड्रॉ किया था, पॉसिबिलिटी थी कि पुल बैक कर जाएगा यहाँ से, डबल बॉटम्स देखने के लिए मिल रहे थे, लेकिन क्योंकि कंटिन्यूएशन कैंडल बहुत प्यारी थी और तीनों कंटिन्यूएशन कैंडल बहुत प्यारी थी, इसलिए पुल बैक की जो संभावना थी बहुत कम थी। एमएसीडी अभी भी अच्छे बियरिश नोट पे है, सो होपफुली फर्दर फॉल देखा जा सकता है। मेरी जो मतलब मेजर हमारा सपोर्ट आ रहा है, फाइनल सपोर्ट जो आ रहा है हमारा, इंपॉर्टेंट सपोर्ट जो आ रहा है तेरह हजार आठ सौ के पास है, तो पॉसिबिलिटीज लग रहा है कि वो सपोर्ट टेस्ट कर सकता है कल मार्केट। सारी कैंडल्स का कलर ब्लू है और ब्लू कलर की कैंडल्स मेरी जब आती हैं तो भालुओं को बहुत साथ में लेके आती हैं, तो तेरह हजार आठ सौ मोस्टली चांसेस हैं कि टच कर सकता है मार्केट कल इजीली। एंड टू हंड्रेड एम line के नीचे बेहतरीन ब्रेकडाउन देखने के लिए मिला है आपको ऑलरेडी थर्टी मिनट्स के फ्रेम में, वन आवर्स के फ्रेम में सिमिलरली फॉलोड बाय आपको मिला है देखने के लिए। And bank Nifty same conditions, same trend line follow up किया था हमने और प्लान किया था कि अगर ट्रेंड लाइन ब्रेकडाउन दिया तो फर्दर फॉल देखने के लिए मिलेगा, और दोनों तरह से ट्रेंड लाइन को ब्रेकडाउन दिया है, फर्दर फॉल देखने के लिए मिला है। लास्ट सपोर्ट जो है हमारा, लास्ट नहीं कहना चाहिए, मेजर सपोर्ट या इंपॉर्टेंट सपोर्ट कहना चाहिए, उनतीस हजार आठ सौ के पास है। और मुझे लग रहा है कि कल का लो उनतीस हजार सात सौ, उनतीस हजार सात सौ पचास के आसपास ही रहना चाहिए, इससे नीचे जाने की संभावना मुझे फिलहाल दिखाई नहीं दे रही है। तो ये लो टेस्ट कर सकता है कल मार्केट। सो भैया अगर ऐसा कुछ है तो लास्ट टाइम पे अगर टेस्ट किया ना तो उनतीस हजार नौ सौ या तीस हजार की पुट्स जो है गेम चेंजर हो सकती है, एक बेहतरीन गेम चेंजर जिसको कहा सकता, कहा जा सकता है वो हो सकती है, लेकिन डिपेंड करता है मार्केट कल कहाँ ओपन होता है। बिना देर किए चलते हैं ट्रेड्स की तरफ। मेरी पहली ट्रेड है एम एन एम फाइनेंस, मैं सेल करने जा रहा हूँ एम एन एम फाइनेंस को वन सेवन टू के नीचे। मेरा पहला टारगेट 169, सेकंड 167 और 164 तक के लेवल एक्सपेक्टेड है एम एन एम फाइनेंस में। बेहतरीन गिरावट के नजारे आपको देखने के मिल सकते हैं। स्टॉप लॉस 175, हल्का सा डिस्काउंट कर सकता हूँ चालीस से पचास पैसे का, लेकिन मार्केट अगर ट्रेंडी रहा, बेरिश ट्रेंड में रहा तो डिस्काउंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। बहुत आराम से बेहतरीन टारगेट आपको एम एन एम फाइनेंस में देखने के लिए मिलने वाले हैं। सो एम एन एम फाइनेंस को एक बार नजर डाल लेते हैं अपने चार्ट पर कि क्या दिखाई दे रहा है। जबरदस्त ब्रेकडाउन लाइन पे बेहतरीन सप्लाई जोन में दिखाई दे रहा है। पुल बैक कर सकता है एक सौ पिछहत्तर के ऊपर अगर मार्केट ट्रेंड ही रहा। अर्निंग भी है इसकी, लास्ट के दो दिन बाद अर्निंग भी है, सो लग रहा है कि गिरावट की संभावनाएं थोड़ी सी ज्यादा है। बहुत ही मेजर सपोर्ट के नीचे हम टेस्ट करके उसको मैंने एक और सपोर्ट बनाने की कोशिश की और लग रहा है कि दोनों के नीचे हम फेल हैं। एक सौ इकहत्तर के नीचे, एक सौ बहत्तर के नीचे तेजी से गिरावट देखने के लिए मिल सकती है और टेस्ट कर सकता है।
न्यू सपोर्ट्स न्यू सपोर्ट्स के लेवल देखेंगे आप एक सौ चौसठ तक के आसपास आपको देखने के लिए मिल रहे हैं। थर्टी मिनट्स के फ्रेम में बहुत ज्यादा प्रेशर में दिखाई दे रहा है। वन आवर्स के फ्रेम में अगर आप देखे चलेंगे तो कंडीशंस और भी ज्यादा फेवरेबल्स दिखाई दे रही हैं सेलर्स के, क्योंकि कंटिन्यूएशन देखने के लिए मिले आपको यहाँ पे मिला हुआ है। सपोर्ट में ऑलरेडी आपको दिखा चुका हूँ, ब्रेकडाउन कर चुके हैं उसके नीचे, मेजर सपोर्ट लाइन के नीचे, फिफ्टी एसएमए के नीचे हैं एंड बॉटम्स की जो कंडीशन थी उसको पुल बैक करके तेजी से फिर नीचे की तरफ आ गए। तो अब की बार पुल बैक करना जो है टफ लग रहा है। तो एक सौ बहत्तर के नीचे अगर एंट्री मिलती है एमएनएम फाइनेंस गजब ढा देगा, धूम मचा देगा और बेहतरीन हिट लगाएगा। तो अपनी वॉच लिस्ट में इसको जरूर रखिएगा। नेक्स्ट है मेरे पास अपोलो टायर्स। इतने बड़े बड़े उछाल लगाने के बाद में जबरदस्त गिरावट विटनेस की अपोलो टायर्स ने, लेकिन कल हल्के से पुल बैक की उम्मीद है। दो सौ तीन के ऊपर मैं बाय करने जा रहा हूँ, दो सौ छह, दो सौ आठ मेरे टारगेट है, स्टॉप लॉस टू जीरो जीरो मैं मेंटेन करके चलूंगा, क्योंकि मेरा ऑलमोस्ट जो कल का भी ट्रेंड है वो बियरिश ही रहने वाला है। तो जब बियरिश ट्रेंड रहने वाला है तो बुलिश स्टॉक्स पे स्टॉप लॉस बहुत टाइट हमको रखना पड़ता है, क्योंकि कब फिसल जाए कुछ पता नहीं चलेगा। हालांकि हल्की सी संभावना मुझे पुल बैक की भी है। सो अगर माइनर सा ट्रेंड रहा हमारा या फिर फ्लैट ट्रेंड रहा कल का, तो अपोलो टायर्स जो है अच्छा परफॉर्म कर सकता है। फिफ्टी एसएमए के ऊपर जो आ, मैं इसकी ट्रेंड लाइन के ऊपर इसकी बाइंग रखने जा रहा हूँ एंड पूरी संभावना मुझे लग रही है कि एक अच्छा मोमेंटम देखने के लिए मिलेगा। एमएसीडी भी आपको हल्का सा डाइवर्जेंस देता हुआ दिखाई दिया है, पॉसिबिलिटीज है कि अपसाइड कन्वर्ट हो सकता है, बाय साइड में ट्रेंड में कन्वर्ट हो सकता है। बिल्कुल सिग्नल लाइन ऑलमोस्ट हमारी आपको देखने के लिए मिल सकती है। बाय साइड जैसे फेड हुआ है हमारा बियरिशनेस, सो सपोर्ट लाइन के आसपास है, बिल्कुल पुल बैक की पूरी संभावना है। दो सौ तीस अगर मेंटेन करके दोस्तों दो सौ आठ, दो सौ दस तक के टारगेट्स लगा सकते हैं, लेकिन जैसे मैंने ऑलरेडी बताया अगेंस्ट द ट्रेंड है, तो तीन से चार quick points Apollo tyres definitely आपको बाय साइड देके जाएगा। एंड एक नया नेक्स्ट स्टॉक मेरा बेहतरीन गेम चेंजर होगा, तीन सौ अट्ठासी कहीं नहीं गया, आराम से पांच पॉइंट देके जाएगा। अगर गिरावट आई तो भैया तीन सौ पिछहत्तर, तीन सौ अठहत्तर तक के लेवल भी एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस टेस्ट कर सकता है। थ्री नाइनटी थ्री के नीचे मैं सेल करने जा रहा हूँ, थ्री एट्टी नाइन, थ्री एट्टी सेवन मेरे टारगेट्स हैं, स्टॉप लॉस थ्री नाइनटी सेवन में मेंटेन करके चलूंगा। बाकी जो भी अपडेट्स हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पे आपको मिलती रहेंगी, तो ज्वाइन रखिएगा, ज्वाइन रहिएगा। मैं कंटिन्यूसली अपडेट करूंगा। गेम चेंजर्स टी मेरा चैनल है, आप वहां ज्वाइन कर सकते हैं। एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस कंटिन्यूएशन, और अभी लग रहा है कि एमएसीडी और कंटिन्यूएशन दिखा सकता है। आरएसआई भी क्योंकि ट्वेंटी फोर के पास अभी ओवरसोल्ड जोन जो है बाकी है, लेकिन जैसे जैसे आप फ्रेम्स को बड़ा करते जा रहे हैं ना, तो लग रहा है कि अभी बहुत ज्यादा बियरिशनेस आने वाली है। प्रीवियसली पुल बैक जोन में जब हम थे, हल्का सा ब्रेकडाउन हमने दिया था major line, major support line की, और फिर नेक्स्ट टू थ्री कैंडल्स में पुल बैक कर गए, तो सेम कंडीशन यहाँ अप्लाई हो सकती है। उसके लिए जरूरी है कि हम थ्री नाइनटी एट मेंटेन करें, लेकिन थ्री नाइनटी थ्री के नीचे जो हमारा लीस्ट सपोर्टिव लेवल है, सेम लेवल है, यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल रहा है, यहाँ सेम लेवल के पास आपको गिरावट देखने के लिए मिल रही है। तो थ्री नाइनटी थ्री अगर सेव नहीं कर पाए, बचा नहीं पाए, कंटिन्यूएशन देखने के लिए मिलेगा, अच्छी गिरावट देखने के लिए मिलेगी और संभाले नहीं संभलेगी ऐसा कहना चाहिए, क्योंकि मेजर सपोर्ट के पास है, डरवास बॉक्स को हमने ब्रेक किया है। ये लास्ट चांस है, थ्री नाइनटी फाइव मेंटेन करेंगे तभी बच सकते हैं, अगर नहीं करा अच्छी गिरावट 375 378 तक के लेवल की गिरावट आपको एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस जल्दी दिखाने वाला है। तो मस्ट वॉच लिस्ट में रखिएगा एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस को। एमएसीडी बहुत बेहतरीन सिग्नल दे रहा है, सभी के सभी बहुत बेहतरीन सिग्नल देते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो मेजर फ्रेम पे अच्छी गिरावट विटनेस कर सकते हैं एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस में। एंड अनदर एक uh, अच्छा बेहतरीन शानदार स्टॉक इंडस टावर मैं बाय करने जा रहा हूँ 241 के ऊपर। कुछ लॉजिक है मेरे पास जिस वजह से मुझे लग रहा है कि अच्छी बाइंग देखी जा सकती है। 245, 246 तक के मेरे टारगेट है। स्टॉप लॉस 237 में मेंटेन करके चलूंगा, लेकिन जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि बेरिश साइड में वेटेज मेरा थोड़ा सा ज्यादा है, तो अगर 241 की जगह मेरा टारगेट 243 भी मिल जाएगा मुझे 241 से, तो मैं उसमें भी सेटिस्फाई हो जाऊंगा, क्योंकि बेरिश मार्केट में अगर बुलिश स्टॉक्स परफॉर्म करे उसके लिए थोड़ा सा टफ हो जाता है। तो मैं अपने टारगेट छोटे कर सकता हूँ या स्टॉप लॉस ऑन कॉस्ट ला के ट्रेड कर सकता हूँ। और ये बेहतरीन जोन में इंडस टावर फिलहाल pull back zone same level से देखने के लिए मिला था, सेम हमने सपोर्ट यहाँ मेंटेन किया हुआ है। टू आवर्स के फ्रेम में फ्रेम्स को थोड़ा सा छोटा कर देते हैं और क्लैरिटी दिखाने के लिए, लेकिन जो मेन मेरा मेजर पॉइंट है वो उस वो पॉइंट दिखाने के लिए मैंने आपको ओपन करके रखा हुआ था टू आवर्स का फ्रेम। बहुत अच्छा मेंटेन किया है जोन को और सेम माइनर सा जो सपोर्ट बनाया हमने, अगर ये हमको मिल जाता है तो ये 241 मिल जाता है तो इजीली 246 247 तक जाएंगे ही जाएंगे, कोई रोक टोक नहीं है। बहुत आराम से चार से पांच क्विक पॉइंट्स कलेक्ट कर लेंगे, लेकिन छोटी स्क्रिप्ट है, तीन पॉइंट्स भी मिल जाएंगे तो बेहतरीन स्थिति रहेगी। सेम बहुत प्यारा सा सपोर्ट जोन हमने एकदम एक्सट्रीमली बनाया है, बॉटम्स के पास से मल्टीपल टाइम्स पुल बैक किया है, सेम लेवल के पास से सेम सपोर्ट हमारा मिला हुआ है। तो अगर मेंटेन करेंगे, एक्सट्रीम पिवट को टच करेंगे करेंगे तो दो सौ सैंतालीस, दो सौ छियालीस easily on cards Indus tower में आपको देखने के लिए मिलना चाहिए। सो, ये थे मेरे चार बेहतरीन स्टॉक्स जो कल आउट परफॉर्म कर जाएंगे बहुत अच्छे से। एमएनएम फाइनेंस को मैं गेम चेंजर लिस्ट में डालना चाहूंगा, एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस को मैं गेम चेंजर लिस्ट में डालना चाहूंगा। बाकी तीसरा वेटेज जो दूंगा मैं अपोलो टायर्स को दूंगा। हालांकि इंडस टावर भी बेहतरीन स्थिति में है, लेकिन शायद कहीं ना कहीं टाइम टेकन हो सकता है, क्योंकि वो मेजर फ्रेम में आपको वो चीज देखने के लिए मिल रही है जो आपको पुल बैक का अच्छा मोमेंटम दिखा रही है। लेकिन जो हमने माइनर सपोर्ट बनाया है अगर वो भी मेंटेन करके 241 का आराम से चार से पांच क्विक पॉइंट्स आपको इंडस टावर दिखा सकता है, लेकिन तीन पॉइंट्स भी अगर आपको मिल जाएंगे शानदार स्थिति रहेगी। So thank you so much for watching. I wish कि ये मंथली एक्सपायरी आपकी मेमोरेबल, यादगार, शानदार जाए। आप गेम चेंजर्स को याद रखें इस एक्सपायरी पे। ऐसी एक ट्रेड मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा दस का सौ वाली ऑप्शन की, लेकिन सिर्फ अपनी वॉच लिस्ट में रखिएगा। गेम चेंजर्स टी टाइप करके आप ज्वाइन कर सकते हैं मुझे टेलीग्राम पे, मैं कंटिन्यूसली बना रहूंगा आप लोगों के साथ। मेरी वीडियो पसंद आती है आप लोगों को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों को भी कराइए और गेम चेंजर्स के साथ आनंद उठाइए, बेहतरीन टेक्निकल एनालिसिस का सीखिए और आगे बढ़िए। Thank you so much for watching. I wish कि आपका ये थर्सडे बेहतरीन जाए।